तो नमस्कार दोस्तों एक बड़ फिर से हम अपने यूटीव चैनल में आपका हार्तिक स्वागत करता हूं अभी नंदन करता हूं देखिए आज कोई स्टॉक आप दे नहीं है कोई स्टॉक आप दोग वीक नहीं है आज मैं आपको लेके चलता हूं कुछ आपको बताने का को पुशिश करता हूं कि हम लोग अपना जो डेटा ट्रेडिंग यू में डालते हैं तो वो किस तरीके से आपन डालते हैं हम लोग कुछ उस पर चर्चा करें हैं लेकिन उससे पहले एक डिस्क्लेमर दे देता हूं कि अभी तक आप मेरे चैनल पे नहीं हो और अभी तक आप मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन वो आप तक पहुंस सकें ज्यादा टाइम खराब नहीं करते हैं चलिए मैं स्टाट करता हूं और आपको दिखाता हूं किस तरीके से मैं अपना डेटा टेडिंग यू में सेट करता हूं तो यह देखें सबसे पहले हमारा स्क्रीणर और में में पास काफी शार स्टॉक्स आए हुए आज यह मेरा डेली का स्क्रीणर मतलब रोज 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 इस वाली स्क्रीणर को मैं चलाता हूं और जितने भी मेरे जो 20 परसंट के सार्किट लगा रहें इन स्टॉक नियर 20 प हुआ है इसको तो मेरे को काफी टाइम लगेगा इसमें में हो सकता है अब देखाता हूं कितने स्टोक है आज 84 स्टोक डालने के लिए ट्रेडिंग यूव पर जाना पड़ेगा तो वह सकता है कि मेरे पास टाइंब कम हो मैं या आपके पास टाइम कम हो आप नहीं जा पाओ तो उसका एक शोटकर तरीका है कि यह सारा का सारा डेटा आप डाल लीजिए तो वह आपके लिए इसी तू यूज हो जाएगा अब डालेंगे कैसे स्क्रीणर तो बनाया हुआ है उसमें कोई दिक्तत नहीं है लेकिन अब यह स्क्रीणर को डालेंगे कैसे इसके दो तरीके मेरे पास है पहला तो इसको कोपी करिए और do यूसरा सिधा ही एक्सल को डाउल्ट करता हूं तो आपके सामने यह मुआ दिखाता हूं डाउन्लोड करते हैं तो चलो मैंने Excel पर क्लिक कर दिया है और यह आपकी साम्पने download कर लेता हूं तो यह मेरी Excel फाइल है वह आपके सामने open हो चुकी है ये देखिए ये Excel आपके सामने open हो रहा है तो खुल जाता है ये देखिए मेरी excel file आपके सामने खुल गई है अब मैं इस तरीके से अपन क्या करते हैं तो सबसे पहले आपन को इसी से मैं editing view में लेकर आजाने हैं इसको पहली जो अपनी रो है उसको मैं डिलेट करता हूं तो यह मेरे डिलेट होगी है अब मेरे पास क्या बच गया हम मेरे पास रहे गया अब मेरे पास रह गया serial no, stock name, symbol, links,ुरु पुरु उसके बात कितना परसेंड out चेंजी हैं। उसके सबाद प्राइस उसके बाद volume नहीं है। यह मेरा criteria था यह मेरे पास रह गया। कि अब ऐसे स्चुपक को मैं अगर वेलििव फिल्टर करना चाहूं तो मैं यहां पर फिल्टर वेल्यू का przypसक्ता हूं कि आज attl . प Shiv a Time Si अज बात करता हूं कि सब से ऑइसियुर जीने वाल्यू के साब फिल्टर दाल से अब अर्ब सबसे ज़्यादा उसके बाद टाटा स्टील में उसके बाद पंजाब नेसन बैंक में तो यह भी आप वन बाइवन चेक करके इसमें देख सकते हूं अगर आप प्राइस में देख देखना चाहरे हो तो प्राइस में लार्जेस्ट तु स्मॉलेस्ट करिए तो वही सेम जो हम हमारे जिस थी वह सेम सेम हमारे सामने आ चुगी अब हम इस फिल्टर को करते हैं कि बंद तो यह मैंने फिल्टर को बंद कर दिया अब हम लोग यह डेटा है को ट्रेडिंग में कैसे डालें तो देखिए कुछ नहीं करना आपको यह वाला सी कॉलम है इस सी कॉलम के पास एक करने के बाद यह जो अपना भी वाला बोक्स आगया तो यह वाला आ गया तो रहला की है तो यहां पे करना है यहां पर कर लिए यहाँ पर कर लिए चलो मैं first row delete कर देता हूं इसका नाम है d1, admin मैं किया करूंगा, तो सबसे पहले मैं is equal to sign अओ, we're right is equal to sign is equal to ? लिखने केबाद मैं सीधा चला जाओगा यहाँ पे याणि कि इस पे मैं सी यहा पे प्रेश करूँ गा रहे की दूपारा दिखाता हूं यह वाला इस पे मैं प्रेश करता मुह तो कणग क्रेश किया मैंने तो उहाँ पे मेरा सीवन को आ चुका और Sell address C1 आ गया उसके बाद मैं and sign प्रेश करूँगा और and sign प्रेश करने के बाद double डबल कोटेट लगाए, डबल कोटेट लगाने के बाद कोमा लगाने के बाद डबल कोटेट को बंद कर दिए, इस तरीके से मैंने लिखा है, समझ में आया, अगर नहीं आया तो दुबारा बताता हूं, देखिए, क्या गणना है, सबसे पहले is equal to sign इसके बाद यह जो आपनी शेल है इस पर क्लिक करिएगा उसके बाद एंड बटन उसके बाद डबल कोटेट कोमा दुबारा डबल कोटेट कुछ इस तरीके साथ प्लिक दीजिए तो इससे होगा क्या कि यह अपने कोमा लगाया यह C1 के साथ एड कर दिया मतलब C1 के बाद मैंने कोमा एड किया है तो ऐसे तो ट्रेडिंग यू में जाएगा नहीं टेटा हर स्टोक के बाद में आपन को कोमा लगाना पड़ेगा कितने की स्टोक में आपन कोमा लगाएंगे यह तो एक मतलब काफी लंबा प्रोसेस हो गया तो आपन तो डिरेक्ली इसका एक मैथड के थुरू एक फॉर्मूले के थुरू हम लोग यहां पे यह फॉर्मूला लगा देता हूं और उसके बाद लिखने के बाद मैं इसको प्रेश करता हूं एंटर तो मैंने यह एंटर प्रेश कर दिया एंटर प्रेश करने के बाद दुबारा आप इसी सेल पर जाईए और यहां पर यह आपको इस तरीके से प्लशकर साइन मिलेगा डबल क्लिक कर देजिए तो मेरा सा box का नामी तो में और तर्ली में डालना है तो इस ही डेटा को मैं किया करणा को प्रिद बाद कर लिए MMA यहां पर कोपी कर लिया सिदह गया ट्रेडिंग यूपे घ्ला तरीनिक muchís तरीका जाले हैं यहां पर यहाँ पर चाहब करते हैं इस पर काम कि сам यह डिट आपन कि किस तरीके से टालें है यहाँ आप 20 घूर अ यह यह देखे मैंगे आपके सामने कुछ tür एका पेटर्न चुका यह मेरा जो लिस्ट बना रखी है मैंने जो लिस्ट है मेरी उस इंडेक्स की लिस्ट है कौन सी इंडेक्स में कैसे क्या कितना परसेंटेज मोमेंट है कितना दाउन वह सारा दिखा देता है अब आपने को ज्यादा कुछ नहीं करना यह वाला साइन है रेड लिस्ट लिक रखा है आप आप क्लिक करिए और उपर सबसे उपर option मिलेगा आपको create new list का create new list पे आप कोई भी नाम डाल दीजे तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ लिस्टॉक मैंने डेली स्टॉक लिख दिया तो डेली स्टॉक की लिस्ट आपके सामने इस तरीके से बन गई मतलब इस लिस्ट का नामी बना इसमें अभी तक स्टॉक नहीं आए तो अब क्या करेंगे यह वाला जो हो यहां पर ट्रेडंग्यू में आजाएगा अब इसको शोट कर लिजे तो मैंने यहाँ पर करके चेंज पर कर लिया मैं देखता हूं कि शोट करने की बाद किस तरीके से अपना प्रेंदा चेक करता हूं तो देखिए यहां पर अब उसको पूरी स्क्रीन पर लेकिया जाए है अब देखिए यहां पर आपको ओल कंट्री का चार्ट मिला होगा है जिसमें आपको दिखाई दे रहा है कि डेली ब्रेक आउट है और यूसी अलसी स्टों काम नहीं करेंगे तो अपने अ सिर्कापेंट है और यह भी काफी अच्छी मोमेंट दे सकता है तो इस तरीके से मां वन बाइवन करके यानि की ओनली फॉर ओनली फॉर पांच या दस मिनट में 84 चार्ट को अपना देख लेता हूं इतना ग्यादा टाइम में लगता काफी कम टाइम लगता मतलब करीब 84 च मतलब यह लाइं जो आपना एनाली थ्षिस किया है मैंने कहीना कहीन आनले थिस किया है तो यह इस तरीकेसे आपके सामने स्टोक में आप्समेत्व लाइन सरी है इन कजा रही है और यह से तरीकant कुछ नहीं करा ह switched i was और बार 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 तो मैरे पास नएवी नए नए ताइम विस्ट ना हो तो ये था मेरा आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सेर करना शब्सक्राइब परना थेंक यू थेंक यू वनाइस टेल